line chart एक ऐसा चार्ट है जो बहुत ज़्यादा डेटा एनालिसिस के अंदर यूज़ होता है, ख़ासतौर पे टाइम सीरीज़ के डेटा के अंदर। लेकिन इस तरह के चार्ट को आप डिफरेंट पर्पसेस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए बना के देखते हैं। स्क्रीन आपके सामने है, यहाँ पे अगर आप गौर करें तो मैंने यहाँ पे नंबर सिक्स को line plot बोल दिया, line plot, line chart भी इसे कह सकते हैं बाय द वे। तो यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास line chart आ जाएगा बिल्ड के अंदर। ये मेरे पास line chart आ गया। अब आप जब गौर करें यहाँ पे जब भी हम कोई प्लॉट बनाने लगते हैं ना, तो हमारे पास राइट साइड पे ये बिल्ड के नीचे डिफरेंट किस्म के एक्सिस आ जाते हैं। तो नीचे वाले एक्स को हम एक्स एक्सिस बोलते हैं, लेफ्ट साइड वाला वाई एक्सिस पहला है, ये दूसरा वाई एक्सिस है, फिर there are many other options. तो अब अगर आप गौर करें, ऐड डेटा पे क्लिक करके भी आप डेटा ऐड कर सकते हैं और यहाँ से भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डे को ड्रॉप करता हूँ। डे को ड्रॉप करने के बाद मैं यहाँ पे टिप को ड्रॉप करता हूँ अपने वाई एक्सिस के ऊपर। तो आप देखें कि हमारे पास यहाँ पे एक line chart बन गया या line plot बन गया, जिसके अंदर Saturday, Sunday, Thursday and Friday इस तरीके से हमारे पास दिन आ रहे हैं और हमारे लेफ्ट साइड पे सम ऑफ द टिप, यानी कि किस दिन कितनी टिप हुई है इकट्ठी एक रेस्टोरेंट के अंदर, ये उसका डेटा आ रहा है। अगर आप चाहते हैं कि ये टिप के साथ साथ बिल भी आए तो आप सेकेंडरी एक्सिस के ऊपर बिल को ऐड कर दें। नाउ यू विल सी कि राइट साइड पे टोटल बिल है और लेफ्ट साइड पे टोटल टिप है। And now here you can see कि जितना बिल ज़्यादा होता है उतनी टिप भी ज़्यादा लोग दे के जाते हैं और जितना बिल कम होता है उतनी टिप भी कम मिलती है। So this is how you can see कि जितना बिल होगा उतनी टिप होगी, जितना जितनी टिप ज़्यादा होगी उतना बिल ज़्यादा बनता है। Usually it happens. सेकेंडली, जितनी बारिश ज़्यादा आती है उतना पानी ज़्यादा आता है। आपने ये कहावत तो सुनी होगी, पाकिस्तान के अंदर बड़ी मशहूर है। So if we relate that thing, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास ये दो लाइनें बन गई हैं and we can think about it. अब यहाँ पे अगर आप चाहें कि एवरेज की बात की जाए तो अगेन आप यहाँ पे एवरेज सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे टोटल की भी एवरेज सेलेक्ट कर लेते हैं, बिल की भी। नाउ यू सी कि आपके पास ऑन एन एवरेज जो टिप मिलती है किसी कस्टमर से किसी एक दिन के दौरान, वो पूरे एवरेज का ट्रेंड आ जाता है। सो यूजुअली डिफरेंट किस्म के जो आपके पास मेजरमेंट के टूल्स होते हैं उनकी डिफरेंट किस्म के ट्रेंड्स निकलते हैं। जैसे सम का ट्रेंड डिफरेंट है और एवरेज का ट्रेंड डिफरेंट है। एनी हाउ यहाँ पे आप लेजेंड देख रहे हैं तो आपके पास सम ऑफ द टिप है और यहाँ पे sum of the total bill है। अगर आप चाहते हैं कि इसी पूरी चीज़ को आप मेल और फीमेल में डिवाइड करें तो मैं यहाँ से टोटल बिल को रिमूव करता हूँ, यहाँ पे अनचेक करके, और अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक टिप का डेटा आ रहा है कि सम ऑफ द टिप कितनी थी, सैटरडे को इतनी, संडे को इतनी, थर्सडे को इतनी एंड फ्राइडे को इतनी। और मैंने इसको सॉर्ट डाउन किया हुआ है बेस्ड ऑन द जो डेटा हमारे पास है ज़्यादा से कम की तरफ। अब अगर मैं यहाँ पे, यहाँ से मैं सेक्स वाले कॉलम को लूँ और लीजेंड के ऊपर फेंक दूँ ड्रैग ड्रॉप करके, नाउ यू विल सी कि मेल का डेटा एंड फीमेल का डेटा इस तरीके से हमारे पास आ रहा है कि मेल वर्सेस फीमेल किस तरीके से आपके पास टिप और बिल बनता है उनका, ठीक है। सेकेंडली, अगर आप नहीं चाहते कि आपने लीजेंड मेल और फीमेल का रखना है तो आप ये एरो पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप इसको स्मोकर एंड नॉन स्मोकर की बेस पे कैटेगराइज कर सकते हैं और you can also based on the lunch you can categorize these things, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया।
और यूजुअली आपको पता है जहाँ का ये डेटा है मोस्ट प्रोबेबली ये वेस्टर्न कंट्रीज़ का डेटा है, तो थर्सडे एंड फ्राइडे को लंच होता है, लेकिन सैटरडे संडे को मोस्ट ऑफ द टाइम लोग डिनर्स के लिए जाते हैं। So you will not see anything here but only see Thursday on Friday. अच्छा, तो यहाँ पे मैंने इस चीज़ को क्लिक किया and I can actually divide between two categories. तो ये मेरे पास टिप का डेटा है और अगर मैं चाहता हूँ कि यहीं पे मेरे पास सम ऑफ द टिप की बजाय मेरे sum of the total bill मेरे पास आए, now you will see the total bill. So it's totally up to you. यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप कौन सी चीज़ रिटेन करना चाहते हैं, कौन सी नहीं करना चाहते, it's totally up to you. तो मैं यहाँ पे sum of the total bill की बजाय मैं यहाँ पे टिप को ऐड कर लेता हूँ। यही नहीं, अभी और देखिएगा कि मैंने लीजेंड को ऐड कर लिया, यहाँ पे स्मॉल मल्टीपल भी मेरे पास आ रहा है। अगर मैं ऐड करूँ कोई भी डेटा यहाँ पे स्मॉल मल्टीपल का, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ smoker versus non smoker, now you see कि मेरे पास ग्रुपिंग बन जाएगी। दो यहाँ पे ग्रुप बन गया, नॉन स्मोकर और yes smoker, sum of the total bill ये डे वाइज मेरे पास चार खाने बन गए हैं। तो I can also create these kind of plot जिसके अंदर मैं स्मॉल मल्टीपल्स को भी ऐड कर पाऊँगा। अब अगर आप देखें मैं यहाँ से सेक्स को अनचेक करूँ एंड मैं सिंपली इसको उठा के स्मॉल मल्टीपल के ऊपर ड्रैग कर दूँ, यू विल सी कि हमारे पास इस तरीके से प्लॉट बन रहा है। जो डेटा हमारे पास होगा वही हमारे पास आएगा, यानी कि मेल और फीमेल का data and based on the data set here, और जो नीचे डेटा हमारे पास नहीं होगा उसका यहाँ पे कोई भी प्लॉट नहीं बनेगा। So small multiple can give you a nice idea कि किस तरीके से आप कोई भी डेटा को ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं इसको लीजेंड पे ड्रैग कर लेता हूँ उठा के, it will work like that. अब टूल टिप हमारे पास क्या है कि जैसे भी मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ तो मेरे पास कौन सा डेटा आना चाहिए, सम ऑफ द टिप आना चाहिए या मेरे पास total bill. So I can also select that point here and you will see कि आपके पास वो डेटा जो है वो प्रिंट होके आने लग जाएगा। And here you can see कि आपके पास sum of the total bill कितना आ रहा है। और गौर करें कि आपके पास सेक्स मेल या फीमेल है, फिर आपके पास sum of the total bill आ रहा है। And then you can also do something like this कि टूल टिप के ऊपर मैं सम नहीं, मैं एवरेज चाहता हूँ, so I can see the average, और otherwise I can also see the tip average, something like this. So you will see कि आपके पास सम ऑफ द टिप आ रहा है और उसकी डिफरेंट किस्म की एवरेजेस जो हैं वो आपके पास शो हो रही हैं। So it's totally up to you कि आप किस तरीके से इनको शो करवाना चाहते हैं and, uh, it, it, it's based on the things. अब जो मेरे पास ये छोटा सा बॉक्स ओपन हो जाता है इसको हम टूल टिप बोलते हैं। तो इसमें आप कोई भी चीज़ ऐड कर सकते हैं और कोई भी चीज़ इसमें से निकाल सकते हैं। And this is how you can create a line plot and nice line plot. अब आप चाहें तो इस line plot को फॉर्मेट भी कर सकते हैं, जूम स्लाइडर भी आप ऐड कर सकते हैं, शेड एरिया भी ऐड कर सकते हैं, तो ये एरिया प्लॉट बन जाएगा। मार्कर्स ऐड करना चाहें तो मार्कर्स भी ऐड कर सकते हैं, डेटा लेबल्स ऐड करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, और सीरीज लेबल करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। So there are many options other than that. आप इस पूरी ऑप्शंस को एक्सप्लोर करें and then you can create a lot of things here जो आपको अच्छा खासा यहाँ पे, अ, प्लॉट बना के दे देंगी। This is how we can create a line plot. और line plot की काफ़ी अदर भी किस्में हैं जो इंशाल्लाह हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर भी देखने वाले हैं। अपना ख्याल रखें, इस लेक्चर को लाइक कर दें please and write down in the comment section कि line plot बनाने के लिए कौन-कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रखना चाहिए। See you in the next lecture.